SureShot Formula के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब का बटन दबा के सब्सक्राइब करें और घंटी को दबा के सेव करें रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए।
सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे काम रूपिणी विद्यारंभम करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। ओम जय माँ सरस्वती। नमस्कार दोस्तों SureShot Formula dot com में आपका स्वागत है और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। 27 मार्च 2022 रविवार का दिन है, रात के 10 बज रहे हैं। दोस्तों तैयारी कर रहे हैं हम आने वाले हफ्ते में मार्केट किस तरह से काम करेगी, कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स होंगे, कहां पर आपको बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए, अगर आप फंसे हैं तो आपका क्या नेक्स्ट एक्शन पॉइंट होना चाहिए। देखिए, ज्ञान सारी समस्याओं का समाधान है, ज्ञान ही सफलता की कुंजी है। जो ताला है एक सफलता बड़ा जटिल है और उसकी एकमात्र कुंजी जो है वो है ज्ञान, नॉलेज, क्योंकि वो जन्म देती है स्ट्रेटजी को, प्लानिंग को, एग्जीक्यूशन को, वो जन्म देती है आपकी अंडरस्टैंडिंग को, आपके डिटर्मिनेशन को। ओवरऑल सक्सेस पाथ क्या होगा आपका, और इसीलिए हमने स्टार्ट किया है मिशन अर्जुन। क्या है मिशन अर्जुन, कैसे हम इसको एग्जीक्यूट करते हैं, कैसे हम आपको एक गैम्बलर से ट्रेडर बनाते हैं, एक नॉलेजफुल ट्रेडर जो ट्रेड करता है on the basis of analysis, on the basis of decision making process, कि अगर बाइंग करनी है तो कहाँ करनी है, कितनी करनी है, क्यों करनी है, सेलिंग करनी है तो क्या करनी है, कहाँ करनी है, कितनी करनी है। साथ ही साथ साथ ही साथ उसका ध्यान प्रोसेस पे ज़्यादा रहता है प्रोडक्ट के आउटकम से, क्योंकि अगर आप कोई काम कर रहे हैं तो आपका ओवरऑल प्रोसेस पे कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी है, और वो तभी होगा जब आपको उसकी प्रॉपर नॉलेज होगी। और इसीलिए हमने ये मिशन अर्जुन स्टार्ट किया है, जहां पर मैं हर महीने पांच लोगों को अपने जैसा बनाऊंगा, तैयार करूंगा। और ये जो एक हमारी मुहिम है, दो महीने से चल रही है, बहुत से लोगों को हमने ट्रेनिंग दी है, चल रही है, अप्रैल के लिए ऑलरेडी बुकिंग्स स्टार्ट हो गई हैं। तो आप भी अगर सीखना चाहते हैं, मार्केट को समझना चाहते हैं, लॉसेस को रिकवर करना चाहते हैं, तो हमारे साथ आप मिशन अर्जुन का हिस्सा बन सकते हैं। इन पॉइंट्स को हम कवर करेंगे, लेकिन एक लाइन में मैं कहूं तो केवल एक चीज़ को हम कवर करेंगे कि मार्केट से पैसा कैसे बन सकता है, वो क्या तरीके हैं, वो क्या टेक्निक्स हैं, वो क्या थॉट प्रोसेस है, वो क्या स्ट्रेटजी है, वो क्या प्लानिंग है जिससे आप मिनिमम रिस्क के साथ मैक्सिमम प्रॉफिट ले सकें। और ध्यान में रखते हुए हमने ये एक स्पेशल ऑफर दिया है आप लोगों के लिए, लिमिटेड टाइम के लिए है, स्पेशल ऑफर है, इसका फ़ायदा उठाइए, आइए जुड़िए और एक लाइफ टाइम, देखिए अगर आप मेरे साथ आते हैं तो जो आपका विजन है वो लाइफ टाइम का होना चाहिए, एक लॉन्ग टर्म विजन होना चाहिए। बिकॉज ये कोई 2020 नहीं है कि हमें आज खेलना है, कल खेलना है, उसके बाद ये ख़त्म हो जाएगा। ये एक लॉन्ग टर्म काम है और हमेशा मेरी कोशिश यही रहती है कि जो भी हमारे साथ जुड़े, हमारे साथ आएँ, उनका एक लाइफ टाइम रिलेशनशिप हम साथ में बिल्ड कर सकें। और एक मेरा वादा है आपसे, मैं पहले भी ये बात कह चुका हूँ, आज फिर रिपीट कर रहा हूँ कि अगर आप मेरे हिसाब से काम करते हैं, मेरे ट्रेनिंग के हिसाब से मेरे रूल्स को फॉलो करते हुए काम करते हैं, तो अगर लॉस होगा तो हम 200% रिफंड करेंगे। जी हाँ, सॉफ्टवेयर भी आपका और जो पैसा आपने पे किया है ट्रेनिंग के लिए वो भी आपकी वापसी, और वो भी रिटर्न एश्योरेंस, कोई वर्बल नहीं है। तो आइए जुड़िए, सीखिए और अपने लॉसेस को मार्केट से रिकवर करने की तरफ एक कदम बढ़ाइए। अब बात करते हैं दोस्तों MCX SILVER. SILVER में क्या सिचुएशन बन रही है, आने वाले समय में क्या संभावनाएं हैं SILVER में, कहाँ जा सकती है, क्या हो सकता है, इन सब बारे में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो गया हफ्ता है उसको रिव्यू कर लेते हैं। अगर मैं बात करूं SILVER के ओवरऑल मूवमेंट की तो आप देखेंगे 67,150 और 69,740, लगभग लगभग 2600 point to be precise movement हमें देखने के लिए मिली, जो कि किसी लिहाज से बहुत कम नहीं कही जाएगी। लगभग लगभग 5% की मूवमेंट है। GOLD के मुकाबले SILVER की मूवमेंट ज़्यादा रही है, ठीक है, लगभग 2600 पॉइंट की मूवमेंट है, 4% की मूवमेंट, हाँ साढ़े तीन चार परसेंट की मूवमेंट हो गई करंट मार्केट प्राइस से, इतनी वॉलेटिलिटी देखने के लिए मिली। अब हम बहुत प्लेन एंड सिंपल आपको एक रेंज देते हैं, एक सपोर्ट और एक रेजिस्टेंस, जैसे हर बार मैं बताता हूँ। ये हो गई जो लोज बने हैं और हाइज बने हैं उनके हिसाब से रेजिस्टेंस और सपोर्ट। ये रेजिस्टेंस देखने के लिए मिलेगा इसके ऊपर, और ये सपोर्ट, और मोटा माटी ये हम एक ट्रेडिंग जोन एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब इसमें बदलाव कब आएगा, जब मार्केट या तो अपने रेजिस्टेंस को तोड़ती है या अपने सपोर्ट को तोड़ती है। देखिए इसमें कुछ चीजों पे आपको गौर करनी पड़ेगी। ये एक कैंडल बनी थी जिसमें हमें ये मूवमेंट कब देखने के लिए मिली थी, मार्च वाले वीक में, जब वो रशिया वाले जो युद्ध था उसमें नई नई इंफॉर्मेशंस आ रही थी। लेकिन ये जो कैंडल है ये सस्टेन नहीं करी, इसका जो जो हाईज था ना, हाई सस्टेन नहीं किया, और ओवरऑल मार्केट जो क्लोज हुई है वो नीचे की तरफ क्लोज होते हुए दिखाई दी। तो ये जो रेंज है, ब्रॉड रेंज, इसके अंदर मार्केट है। रेजिस्टेंस की मैं बात करूं तो ये एक रेजिस्टेंस, ये दूसरा रेजिस्टेंस जो सबसे इंपॉर्टेंट है, इस रेजिस्टेंस पे सबसे ज़्यादा ध्यान दीजिएगा जहाँ से मार्केट वापस आई है ये, और ये एक जोन की तरह इसको कंसीडर कर लीजिए। वहीं अगर इसके नीचे मार्केट ब्रेक हो जाती है, ये जो लेवल मैंने दिया है, तो एक सपोर्ट छोटा सा आएगा सिक्सटी सिक्स एट हंड्रेड, सिक्सटी सिक्स एट हंड्रेड, ठीक है, छियासठ हजार आठ सौ एक सपोर्ट होगा। अगर छियासठ हजार आठ सौ मार्केट तोड़ देती है फिर ये गिरावट इंटेंसिफाई हो जाएगी, फिर जो और सपोर्ट्स हैं वो हमें देखने के लिए मिलेंगे, जो ये पैंसठ हज़ार छः सौ सात सौ के आसपास जो पहले मार्केट में रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता था। अगर मैं आपको डेली चार्ट पर लेकर चलूँ, अभी तो यही सपोर्ट इंपॉर्टेंट है, फिर ये एक सपोर्ट है, और अगर ये टूट जाता है, ये एक जोन बना देते हैं आपके लिए, अगर ये जोन ब्रेक हो जाता है फिर मार्केट बासठ हज़ार छः सौ तक आ जाएगी। अभी ओवरऑल सिचुएशन क्या लग रही है, अगर आप मुझसे पूछें कि ओवरऑल मार्केट में स्ट्रक्चर क्या है, तो मैं कहूँगा कि मार्केट अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो थोड़ी पॉजिटिव है। क्यों पॉजिटिव है? बिकॉज ये लेवल होल्ड कर रही है। अब इसका एक नेगेटिव जो वो है वो ये है कि ये जो रेजिस्टेंस है ये बहुत क्रूशियल है इसके लिए, और जो न्यूज़ आ रही है ना वो इतना कुछ बदल नहीं रही है स्ट्रक्चर को। जैसे जो यूक्रेन और रशिया के बीच में जो न्यूज़ आ रही है अब, वो बहुत बिजनेस एज यूजुअल की तरह हो गया, अनटिल अनलेस कोई परमाणु युद्ध शुरू हो जाए या कुछ नया हो जाए। अभी उस न्यूज़ का बहुत ज़्यादा इफेक्ट हमें बेस मेटल बुलियंस पे पड़ता हुआ दिखाई दे नहीं रहा है। तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस को ज़्यादा महत्व दीजिए। ये वीकली जो कैंडल है इसको आप देखने की कोशिश करिए, सब एक बार डिलीट कर देता हूँ। ये देखिए कि मार्केट वीक में खुल कैसी रही है, इसके नीचे खुल रही है, ऐसे ऐसे कैंडल बन रही है हमारी, ये इस तरह से, ये इस तरह से कैंडल बन रही है नीचे की तरफ जो सपोर्ट को टेस्ट करने ले जा रही है, या इस तरह से हमें एक पॉजिटिव कैंडल बनती हुई फॉर्म होती हुई दिखाई दे रही है। तो जब मंडे को मार्केट खुलेगी तो एक हिंट हमें मिलना शुरू हो जाएगा, तो एक हम रेजिस्टेंस या सपोर्ट डिफाइन कर पाएंगे। अभी के सिचुएशन के हिसाब से जो रेजिस्टेंस बन रहा है वो वीकली रेजिस्टेंस बन रहा है मेरा सत्तर हज़ार नौ सौ के आसपास, यहाँ पे, यहाँ पे। और ये क्यों बन रहा है, ये डेली कैंडल में जाके देखिए तो ये रेजिस्टेंस बन रहा है। वहीं पे अगर वीकली सपोर्ट बताऊं मैं अभी, तो वो अभी भी यही बन रहा है छियासठ हज़ार नौ सौ के आसपास। तो इस जोन का ध्यान रखिए आने वाले हफ्ते में, अनटिल एंड अनलेस कोई बहुत बड़ी न्यूज़ नहीं आती तो मार्केट आपको इसी तरह से ट्रेड करते हुए दिखाई देगी। और स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करिए दोनों तरफ, मार्केट समझ में ना आए तो ट्रेड मत करिए। मेरी अपनी फिलॉसफी यही कहती है कि गलत ट्रेड करके पैसा गंवाने से ज़्यादा अच्छा है कि आप ट्रेड ना करें। वो मुश्किल होता है, बट वही तरीका सही है कि अगर आप गलत ट्रेड ना करें तो वो आपको ज़्यादा सूथिंग होगा, ज़्यादा रिलैक्सिंग होगा, तब आप सही लेवल्स का वेट कर पाएंगे। जैसे मैंने ये लेवल डिफाइन किया कि भाई मुझे यहाँ बाई करना है, यहाँ सेल करना है। अगर ये लेवल मुझे मिलता है और मुझे मार्केट यहाँ पे कोई भी एक कॉन्फर्मेशन देते हुए दिखती है कि हाँ भाई ठीक है, ये कॉन्फर्मेशन मिल गई, हम बाय कर लेंगे, ये सपोर्ट है। यहाँ पे अगर कुछ कॉन्फर्मेशन मिलता है कि मार्केट, क्योंकि होता क्या है जब मार्केट ऊपर की तरफ होती है तो ऐसा लगता है कि ब्रेकआउट दे देगी, मार्केट ऊपर निकल जाएगी। नीचे की तरफ जब जाती है तो ऐसा लगता है ये ब्रेकडाउन दे देगी, नीचे की तरफ निकल जाएगी। और मार्केट जब नहीं निकलती तो मल्टीपल स्टॉप लॉसेस हमारे हिट होते हैं और वो फिर हमें गलत ट्रेड लेने के लिए प्रॉम्प्ट करते हैं। वहां पर आपको रोकना है, अपने आप को रोकना है कि अगर ये ट्रेड मेरी मिस हो गई तो मैं वेट करूंगा जब ये सर्कल अपना कंप्लीट कर लेगी, फिर मैं बीच में उसको ज़बरदस्ती पकड़ने की कोशिश नहीं करूंगा। सेम चीज़ अगर सेलिंग में टॉप से नहीं कर पाया, मार्केट नीचे आ गई, मुझे लगता है वो मेरी ट्रेड मिस हो गई, तो वो ज़बरदस्ती आप उसको चेज मत करिए। जस्ट आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन या इफेक्ट ऑफ फोमो आप कभी भी किसी ट्रेड को चेज मत करिए, आप हमेशा उसके लोअर या हायर पार्ट पे फंस जाएंगे। ये गलती बहुत लोग करते हैं, मैंने भी बहुत बार करी है और जब जब करी है उसका मुझे हमेशा बड़ा नुकसान होता हुआ दिखाई दिया है। मैं वो बात बेहतर समझ सकता हूँ। तो ये है दोस्तों SILVER पे आने वाले हफ्ते में के लिए मेरी राय। उम्मीद करता हूँ ये आपको हेल्प करेगी। थोड़ा सा ये वीडियो कंफ्यूजिंग है क्योंकि मेरे लिए भी SILVER में जो लेवल्स हैं ना अभी थोड़े कंफ्यूजिंग है। एक होता है ना जो क्लियर का ट्रेंड दिखता है, क्लियर का ट्रेंड नहीं है। मैं आपको ये नहीं कह सकता आप इस लेवल पे बाय करके ये स्टॉप लॉस डाल के बैठ जाओ या ये लेवल पे सेल करके ये स्टॉप लॉस डाल के बैठ जाओ। मैंने आपको एक ब्रॉड रेंज बता दी और साथ ही साथ ये एडवाइस किया है कि जब तक कोई कंफर्म्ड एंट्री ना मिले तब तक आप मत लीजिए। बाकी जो हेल्प है वो मैं आपको डेली वीडियोस में करता रहूँगा, जो मैं इंट्राडे लेवल्स के ऊपर वीडियो बनाता हूँ। तो यहाँ पर जो मुझे दिखा वो मैंने आपको बता दिया। और एक बार मैं फिर से फिर से कहूँगा जाते जाते कि ज्ञान ही समाधान है। इसी ने मुझे बर्बादी से आबादी की में बचाया है, इसी ने मेरी हेल्प करी है अपने आप को रिकवर करने में, और यही आपकी भी हेल्प कर सकती है। तो लर्निंग करिए अगर अर्निंग करना चाहते हैं। आइए जुड़िए, हमारी कम्युनिटी का हिस्सा बनिए, एक हैंड होल्डिंग सपोर्ट मिलेगा आपको, एक डबल कंफर्मेशन मिलेगी, उससे आपको ओवरऑल मार्केट में सक्सेसफुल होने में बहुत मदद मिलेगी। जो जैसे मैंने कहा ना, 2007 में मैंने हीरो था, 9-10 में मैं ज़ीरो बना, 11 से मैंने 11-12 से वापसी करी, अपने आप को रिकवर किया। आज आप लोगों में से कई सारे लोगों को मैंने ट्रेनिंग दी, हज़ारों लोगों को training the, and most of them if they are following my teachings are in profit now.
आप भी जब सीखेंगे उस चीज़ को आप फील करेंगे कि मार्केट में कोई एक चीज़ मैटर करती है तो वो मैटर करती है सही गाइडेंस। अगर आपके पास एक सही मेंटोर है, गाइड है, और वो आपको स्ट्रेटजी समझा देता है और आप उसको पकड़ लेते हैं सही, तो फिर आपको कोई रोक नहीं सकता पैसा बनाने से। तो दोस्तों ये है आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात करूंगा आपसे, और Telegram channel SureShot Formula family join कर लीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।